सभी भाइयों बहनों के आपके अपने चैनल Tech Gyankunj में एक बार फिर से स्वागत है। प्लीज़ जो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, उसके बगल में बेल आइकन उसे भी दबा देंगे जिससे कि नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंच जाया करेगी। साथ में मैं इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड करता हूं, अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़कर आसानी से इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हैं, हम लोग आज के सेशन स्टार्ट करते हैं और पहले क्वेश्चन को लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि हाल ही में जारी वैश्विक वन संसाधन मूल्यांकन में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है। पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा मतलब भारत को स्थान प्राप्त हुआ है जिसमें भारत चाहे पूरे विश्व की बात कर रहा है कि उसमें कौन सा देश के द्वारा कितनी वन संसाधन मूल्यांकन, कौन सा देश कितने ज़्यादा वनों को लगाया है, इसमें भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है। तो भारत को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। प्रथम स्थान की बात कर ले तो चाइना को प्राप्त हुआ, इसमें दूसरा स्थान की बात कर ले तो ऑस्ट्रेलिया के द्वारा किया गया और तीसरा स्थान जो किया गया वो हमारा इंडिया के द्वारा किया गया है। अर्थात कौन सा देश कितना ज़्यादा वनों को कल्टीवेट किया है, इसी की बात कही गई है। तो भारत के द्वारा तीन दशमलव तीन दशमलव तीन आठ प्रतिशत की वनों की वृद्धि की गई है और इसी के अनुसार भारत तीसरा स्थान प्राप्त करने में सफल रहा है। बात कर लें कि two, two point six six lakh hectare अभी पर ईयर भारत क्या करता है कि वन को कल्टीवेट किया गया है, ये अभी रिपोर्ट आई उसमें बताया गया है। और ये किसकी रिपोर्ट आई, ये इंपॉर्टेंट बन जाता है, तो एफ ए ओ की रिपोर्ट आई है। एफ ए ओ की बात कर लें तो फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, अर्थात फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये बताया गया है कि भारत को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है, भारत सफल रहा है तीसरा स्थान प्राप्त करने में, सबसे ज़्यादा पेड़ों को क्या करने माने कल्टीवेट करने में। बात कर लें कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो रोम में है और क्यू डेंगो जो फिलहाल में इसके हेड के रूप में बने हुए हैं। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में आरबीआई ने श्रीलंका के साथ कितनी अमेरिकी डॉलर मुद्रा को अदला बदली करने का समझौता किया है। पूछा जा रहा है कि आरबीआई ने श्रीलंका के साथ कितनी अमेरिकी डॉलर मुद्रा अदला बदली करने का समझौता किया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 40 मिलियन अमेरिकी डॉलर। कितना, 40 मिलियन अमेरिकी डॉलर को अभी क्या किया गया है कि अभी अदला बदली करने का बात रखी गई है, किसके द्वारा, आरबीआई ने श्रीलंका के साथ रखा है। बात कर ले रहे हैं ये कब तक इस कर्ज को चुकता करने की बात कही गई है, तो 2022 तक ये कर्ज को चुकता करने की बात श्रीलंका के द्वारा कही गई है। अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से ये अपने इस मदद को ले रहा है और इसके द्वारा ये कहा गया तो श्री वर्धने कुट्टे जो हुए हैं वहाँ पर फिलहाल में पीएम के रूप में बने हुए, उनके द्वारा ये बात रखी गई है। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में कोविड नाइन्टीन से मरने वाले व्यक्तियों के परिजनों को 1 लाख रुपए का वित्तीय सहायता देने की बात कही गई है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पुदुचेरी। पुदुचेरी एक यूनियन टेरिटरी अर्थात केंद्र शासित प्रदेश है, इसी के द्वारा कहा गया है कि 1 लाख रुपए तक का वित्तीय सहायता दिया जाएगा और कोई भी व्यक्ति के अगर परिजन को मरता है, अगर कोई भी व्यक्ति मरता है कोविड नाइन्टीन की वजह से तो उनको, ठीक है। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में भारत ने किस देश को लगभग 1 मिलियन अमेरिकी डॉलर की चिकित्सा सहायता दी है। पूछा जा रहा है कि भारत ने किस देश को लगभग 1 मिलियन अमेरिकी डॉलर की चिकित्सा सहायता प्रदान की है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर कोरिया को। उत्तर कोरिया को भारत ने अभी लगभग 1 मिलियन अमेरिकी डॉलर सहायता प्रदान किया है। बात कर लें कि किसके कहने पर यह अभी इस सहायता को दिया गया है, तो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा अभी एक अभी भेजा गया एक रिपोर्ट, उसमें ये कहा गया कि भारत उत्तर कोरिया को ये सहायता प्रदान करे, तो भारत ने भी क्या किया है कि इसको सहायता प्रदान किया है। बात कर ले रहे हैं हम उत्तर कोरिया की, तो उत्तर कोरिया की कैपिटल क्या है? प्योंगयांग है। क्या है? प्योंगयांग है। ये क्वेश्चन आप लोगों को दो लोग भी दो हज़ार इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस, दो इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस की जो लोग भी अगर पुलिस की पेपर दिए होंगे तो उनको पता होगा कि ये क्वेश्चन पेपर में पूछा हुआ था। किम जोंग उन जो फिलहाल में है यहाँ पर अभी राष्ट्रपति के रूप में बने हुए हैं और उत्तर कोरियाई वान जो है यहाँ की मुद्रा के रूप में जानी जाती है। ठीक है, चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में जारी एस आर एस की रिपोर्ट के अनुसार भारत में मातृ मृत्यु अनुपात कितनी रही है। पूछा जा रहा है कि एस आर एस अर्थात बात कर ले रहे हैं पहले में एस आर एस अर्थात simple registration system, simple registration system अर्थात एस आर एस के अनुसार अभी भारत में जो मातृ मृत्यु अनुपात रही है वो कितनी रही है, वह एक सौ तेरह रही है, अर्थात पर वन लाख। याद रख लीजिएगा वन लाख मतलब जो माताएं हैं वो अगर बच्चे को जन्म देती है तो उसमें से एक सौ तेरह माताएं जो हैं क्या हो जाती हैं, मर जाती हैं, ऐसा एक रिपोर्ट आई उसमें बताया गया है। बात कर ले रहे हैं सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हम कि एक यहाँ पर मैंने पॉइंट नहीं दिया, वो क्वेश्चन नहीं बनाया है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। एक सौ उनतीस मैंने यहाँ पे लिखा है। अभी जो इंटरनेट स्पीड रैंकिंग आई है, क्या आई है? इंटरनेट स्पीड रैंकिंग आई है, उसमें भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो एक सौ उनतीस स्थान प्राप्त हुआ है, अर्थात बहुत ही खराब स्थिति रही। आप लोग तो जानते ही हैं कि हमारे यहाँ कितनी स्पीड तेज, इंटरनेट कितनी तेज़ चलती है। कहीं कहीं दो चार के बी का स्पीड देता है, कभी कभी वो भी नहीं देता है। अगर आप अच्छे तरीके से चला रहे हैं गाँव नगरों में तो एकदम स्थिति खराब ही बनी हुई है। ठीक है, तो बात कर ले रहे हैं कि अभी जो ये रिपोर्ट आई थी, जो एस आर एस की रिपोर्ट आई थी, उसमें मातृ मृत्यु अनुपात था उसमें एक सौ तेरहवां स्थान प्राप्त हुआ। रजिस्ट्रार जनरल के अनुपात की रिपोर्ट के अनुसार आई थी, अर्थात सिंपल रजिस्ट्रार सिस्टम की बात बताई गई थी, उसमें ये बताया गया था कि दो हज़ार पंद्रह से सत्रह तक ये अभी सर्वे किया गया, उसमें ये बताया गया कि इसमें एक सौ तेरह महिलाओं की मृत्यु पर वन लाख पर हो जाती है। ठीक है, चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच में पहली कंटेनर ट्रेन सेवा शुरू की गई है। पूछा जा रहा है कि भारत और किस देश के बीच में पहली कंटेनर ट्रेन सेवा शुरू की गई, तो अभी तक ऐसा नहीं किया गया था। भारत और बांग्लादेश के बीच में पहली कंटेनर ट्रेन सेवा शुरू की गई है, उपभोक्ता वस्तुओं को पहुंचाने के लिए ऐसा किया गया है। बांग्लादेश की बात कर लें तो कैपिटल क्या है, कैपिटल इसकी ढाका है। मुद्रा की बात कर लें तो मुद्रा यहाँ की टका है। शेख हसीना जो है फिलहाल में यहाँ पर अभी क्या है, प्राइम मिनिस्टर के रूप में, और अब्दुल हमीद जो है यहाँ पर राष्ट्रपति के रूप में बने हुए हैं। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में जारी कैमरा निगरानी सर्वेक्षण वाले शहरों की सूची में शीर्ष स्थान कौन सा शहर रहा है। पूछा जा रहा है कि कैमरा निगरानी सर्वेक्षण के वाले शहरों की सूची में शीर्ष स्थान कौन सा शहर रहा, तो इसका राइट आंसर क्या रहा, ताइवान रहा। देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे थोड़ा समझ लीजिएगा। ताइवान जो शहर रहा वो पहले स्थान पर इसको प्राप्त किया गया है। ये अभी जो रिपोर्ट जारी हुई है कैमरा निगरानी सर्वेक्षण, उसमें एक सौ उन्नीस कैमरे को प्रति एक हज़ार व्यक्ति पर लगाया गया है। प्रति एक हज़ार व्यक्ति पर एक सौ उन्नीस कैमरों को निगरानी रखा गया है। इसमें प्रथम स्थान बूसी शहर जो रहा चाइना का ही है, इसके द्वारा दूसरा स्थान प्राप्त किया गया और इसमें तिरानवे कैमरों को लगाया गया प्रति एक हज़ार व्यक्तियों पर। लंदन की बात कर ले तो सिक्सटी एट कैमरों को लगाया गया प्रति एक हज़ार व्यक्तियों पर। और पूछा जा सकता है कि अगर भारत के में कौन सा ऐसा अभी राज्य रहा जिसमें प्रथम स्थान प्राप्त किया गया? तो हैदराबाद शहर के अंतर्गत क्या किया गया है कि अभी तो भारत की तरफ से सोलहवां स्थान प्राप्त हुआ है। पूरे विश्व में, पूरे विश्व में सोलहवां स्थान प्राप्त हुआ, भारत की तरफ से प्रथम स्थान प्राप्त हुआ और इसमें करीब करीब उनतीस कैमरों को प्रति एक हज़ार व्यक्तियों पर लगाया गया है। ठीक है, चलते हैं अगला नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में छब्बीस जुलाई को कारगिल दिवस मनाया गया, इस युद्ध को किस ऑपरेशन के नाम से चलाया जा गया था? देखिए क्वेश्चन आप लोगों की जीके जीएस के दृष्टिकोण से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑपरेशन विजय। ऑपरेशन विजय के नाम से हम लोग जो अभी कारगिल दिवस के रूप में मनाते हैं, कितने तारीख को? छब्बीस जुलाई को। तो जो ऑपरेशन चलाया गया था वो ऑपरेशन विजय के नाम से चलाया गया था। और एक पॉइंट और भी बनता है, ये तो हम लोगों ने जान लिया कि इंडिया के अंदर चलाया जाता है, लेकिन जो एक ऑपरेशन बद्र दिया हुआ है ये किसके द्वारा चलाया गया था? तो ये पाकिस्तान की तरफ से चलाया गया था, लेकिन भारत की तरफ से विजय हासिल हुई थी। लेकिन हमारे वीर सपूतों ने लगभग लगभग पाँच सौ सत्ताईस वीर सपूतों ने शहीद होने के बाद से ये हमें अभी विजय मिली थी कारगिल दिवस पर, इसीलिए हम इसको, इनको शहीदों को नमन करते हैं और हम लोग इसे मनाते हैं। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में भारत और किस देश के साथ डिफेंस लॉजिस्टिक्स शेयरिंग समझौते पर हस्ताक्षर हुआ है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अभी डिफेंस लॉजिस्टिक शेयरिंग समझौते पर भारत और रूस के बीच में हस्ताक्षर हुआ है। बात कर ले रहे हैं हम इसके अलावा फ्रांस के बारे में थोड़ा सा, तो फ्रांस के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए कि अभी जो राफेल आने वाली थी तो उसमें से पाँच राफेल क्या हुई है, अभी कल की डेट में अभी लॉन्च किया गया है, लेकिन ये उनतीस तारीख अर्थात कल आने वाली है, अर्थात एक दिन आज की दिन अभी क्या करेगी, अबू धाबी रुकेगी अट्ठाईस तारीख को, अर्थात ये सत्ताईस तारीख को फ्रांस से निकल चुकी है, अट्ठाईस तारीख को अबू धाबी में रुकेगी और उनतीस को हमारे देश इंडिया में पहुँच जाएगी पाँच राफेल। ठीक है, चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में जारी द पेंडेमिक सेंचुरी पुस्तक के लेखक कौन है? पूछा जा रहा है कि द पेंडेमिक सेंचुरी पुस्तक के लेखक कौन है। देखिए मैंने पुस्तक से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए कराए हैं, मैं फिर से बता दे रहा हूँ। तो इसके राइट आंसर क्या हो जाएगा? मार्क हैनिंग स्वाम। हाँ, मार्क हैनिंग स्वाम जो है अभी द पेंडेमिक सेंचुरी पुस्तक के लेखक हैं। बात कर लें इसके अलावा मैंने उर्जित पटेल के बारे में जो पुस्तक के बारे में बताया था, the overdrafting saving Indian the saver, overdrafting the Indian saver नामक पुस्तक लिखा गया था, वो किसके द्वारा लिखा गया था? उर्जित पटेल के द्वारा लिखा गया था। फॉग फॉग की बात कर ले, अभी फॉग फॉग के द्वारा एक पुस्तक लिखा गया था, क्या लिखा गया था? वुहान डायरी लिखा गया था। क्या लिखा गया था? वुहान डायरी नामक पुस्तक को लिखा गया था। इसके अलावा बात कर लेंगे बिहाइंड द मास्क, क्या बिहाइंड द मास्क नामक पुस्तक लिखा गया था मोहम्मद अब्दुल मन्नान के द्वारा। किसके द्वारा? मोहम्मद अब्दुल मन्नान के द्वारा बिहाइंड द मास्क नामक पुस्तक को लिखा गया था। अभी बात कर ले करणपुरी के द्वारा भी पुस्तक लिखा गया था, मी टू नामक पुस्तक को लिखा गया था। मी टू नामक पुस्तक, हैश टैग मी टू पुस्तक लिखा गया था, किसके द्वारा? करणपुरी के द्वारा। ये सब क्वेश्चन आप लोगों के लिए पेपर में देखने को शत प्रतिशत मिल सकते हैं। चलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि हाल ही में भारत के गुजरात में गुजरात राज्य में आनंद जिले में भारत की पहली शहीद परीक्षण सॉरी शहद परीक्षण शहद परीक्षण प्रयोगशाला को क्या किया गया, स्थापना किया गया है। पूछा सकता है जीके जीएस के दृष्टिकोण से भी आपके इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। शहद परीक्षण प्रयोगशाला कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो अभी गुजरात के फिलहाल में आनंद जिले हैं वहाँ पर स्थापित किया गया है। भारत का एकमात्र ऐसा है शहद परीक्षण प्रयोगशाला जिसको अभी स्थापित किया गया है। बात कर ले अगले नंबर पॉइंट के बाद, Bharat double deck container electric rail line tunnel तैयार करने वाला विश्व का एकमात्र देश बन गया है। डबल डेकर की बात में आप बात कर लें तो आप बसों को ने देखा होगा, उसी तरह से अभी इलेक्ट्रिक में डबल इलेक्ट्रिक रेल लाइन तैयार करने वाला, अर्थात जब उसको ऊपर से लेकर जाएँ तो जब हम देखते हैं कि इसके एक ऊपर चलता है तो इसी के ऊपर हमारी तारें लगी हुई थी, लेकिन अब डबल डेकर के ऊपर से इसको व्यवस्था किया जाएगा और आसानी से उस पर, पर रेल जाएगी और ऐसा करने वाला देश का और पूरे विश्व का पहला देश बन गया है भारत। ठीक है, देखिए इसके आंसर की प्रोवाइड की हुई है। अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़कर आसानी से इसकी पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। तो मैक्सिमम लोग हमारे चैनल से जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। और बता दूं कि मैं आप लोगों के लिए बहुत सारी अभी वीडियोस लाने की कोशिश कर रहा हूँ, हिंदी वगैरह की अब और यूपी जल वार्डन वगैरह जो भी अभी lekhpal वगैरह क्लासेज हैं तो उससे संबंधित एमसीक्यू क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए बहुत जल्द प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों, thank you.